ये सिर्फ टूटा नहीं, जो बैक होने मतलब गाड़ी जब पीछे आने लगी ढलान पर से, तो ये आप लोग देख सकते हैं कि गिरने की वजह से क्या स्क्रैच वगैरह पड़ गया है। ये पूरा आप लोग देख सकते हैं, ये पूरा स्क्रैच पड़ गया है। Hello guys, welcome back to my channel. तो गाइस आज हम आप लोगों को बताने वाले हैं कि पहले तो ये आप लोग देख लीजिए, ये आप लोग देख रहे हैं टूट गया है। ये कैसे टूटा है ये हम आप लोग पिछली वीडियो से अगर नहीं देखे हैं तो समझ में नहीं आएगा। तो पहले जाएं और सभी वीडियो को देखें, क्योंकि मैंने जो बैक टू बैक वीडियो डाला है वो Royal Enfield Standard 350 के प्रॉब्लम वगैरह का डाला है कि इससे क्या-क्या दिक्कत इससे आ रही है, मतलब और क्या-क्या है जैसे प्रॉब्लम्स वगैरह, वो आप देखेंगे वीडियोस को तो समझ में आएगा कि मैं क्या बोल रहा हूँ। तो ये जो प्रॉब्लम है वॉश वगैरह कराने की वजह से ही इशू आया है, क्योंकि आप लोगों को बताया होगा मैंने, अगर वीडियोस देखे हैं, देख चुके हैं तो आप लोगों को समझ में आएगा कि इसका जो ब्रेकिंग प्रॉब्लम है वो वॉश होने की वजह से ही क्रिएट होता है। और वो ऐसे होता है क्योंकि जब हम वॉश करा देते हैं तो इसका ब्रेक प्रॉपर वर्क नहीं करता है और उसी की वजह से ये प्रॉब्लम आया है। और ये जो ये टूटने का जो प्रॉब्लम हुआ है एक्चुअली ये हुआ, हम आप लोगों को दिखाते हैं कि इसका ये टैंक आप लोग देखेंगे तो ये आप लोग देख सकते हैं कि ये यहाँ बेंड हो गया है। ऐसे आप लोग शायद क्लियर दिख रहा होगा, यहाँ पे बेंड हो गया है। ये मैंने वैसे बनवाया था, आप लोग देख रहे होंगे, लग रहा होगा रिपेयर हुआ है। तो इसको हम रिपेयर कराए थे अच्छे से कि यहाँ से पानी ना जाए, लेकिन अब बार बार बंद करने की वजह से ऐसा हो रहा है। तो इसमें जब हम वॉश कराए तो ब्रेक के साथ इसमें भी थोड़ा सा पानी चला गया, और पानी गया तो खैर फिर भी संभल जाता, ब्रेक लगा नहीं, और पानी की वजह से लैग टाइप का हो रहा था। कार्बोरेटर में पानी चला जाता है तो प्रॉपर वो पावर नहीं जनरेट कर पाता। पा-, पावर कैसे, क्योंकि पेट्रोल गाड़ी है, पानी से थोड़ी चलेगा। तो इसकी वजह से हम चढ़ा रहे थे और चढ़ाते समय ही इसका अगर वहाँ पे वर्क नहीं किया, गाड़ी बंद होने लगी क्योंकि पानी चला गया था कार्बोरेटर में। तो ब्रेक फिर जब रिवर्स होने लगा तो ब्रेक मारा मैंने, तो ब्रेक मारने पे ब्रेक भी प्रॉपर वर्क नहीं किया, जो इसका पीछे वाला ब्रेक है वो लगा नहीं। तो ये सब इशू के कारण गाड़ी मेरी गिर गई और इसका काफ़ी भारी नुकसान हो गया, मुझे झेलना पड़ा इसका। ये देख सकते हैं, क्योंकि ये इधर जल्दी लोकल में मिलता नहीं है, क्योंकि ये 2016 मॉडल है और इसके 7 साल हो चुके हैं इस Bullet के। तो इसका ये जल्दी मिल नहीं रहा था ये पार्ट, ये जो ब्रैकेट है इसका। तो खैर ये सब इशू सिर्फ वॉश कराने की वजह से हो रहा है और स्टैंडर्ड में ये प्रॉब्लम है जिसकी वजह से ये नुकसान हो गया मेरा। तो आप लोग वीडियोस वगैरह में देखे ही हैं जो प्रॉब्लम मैंने बताया था, तो ये उसकी वजह से इतना भारी नुकसान मुझे झेलना पड़ा। तो खैर अगर, अगर आप भी Royal Enfield Standard ये रखते हैं, ये वाली मॉडल पुरानी वाली, तो आप लोगों को काफ़ी सावधानियां बरतनी पड़ेंगी, क्योंकि मेरा नुकसान हो गया और आप लोग ध्यान देंगे तो आप लोगों का भी हो सकता है। उससे बचने के लिए आप लोग ये चीज़ों को ध्यान जरूर दें कि ऐसा गलती ना हो आप लोगों से, नहीं तो आप लोगों को भी झेलना पड़ सकता है। और आप देख सकते हैं कि ये सिर्फ टूटा नहीं, जो बैक होने मतलब गाड़ी जब पीछे आने लगी ढलान पर से, तो ये आप लोग देख सकते हैं कि गिरने की वजह से क्या स्क्रैच वगैरह पड़ गया है। ये पूरा आप लोग देख सकते हैं, ये पूरा स्क्रैच पड़ गया है। तो काफ़ी नुकसान हो गया क्योंकि ये Bullet ब्लैक है, इस पर थोड़ा भी अगर दाग लग जाता है तो वो अच्छे से दिखता है, क्लियरली दिखाई पड़ता है। बाकी कोई कलर रहता है तो नहीं दिखाई देता है, लेकिन ब्लैक कलर पे काफ़ी अच्छे से दिखाई देता है। तो ये सब प्रॉब्लम आप भी झेल सकते हैं, इसलिए सावधानी बरतें और देखें कि ये सब गलती आप लोगों से ना हो। अगर आपको ये वीडियो इन्फॉर्मेटिव लगी हो तो चैनल को लाइक शेयर एंड सब्सक्राइब करें और कमेंट में ज़रूर अपनी राय ज़रूर दें कि इसको अगर सॉल्व करने का आपको तरीका मालूम है तो कमेंट में ज़रूर बता दें।